जैसे कि आप लोग जानते हैं, इस टाइम जो चल रहा है ये मौसम है रेनी सीजन का। रेनी सीजन का मौसम कुछ पौधों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन कुछ पौधों के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होता है। कुछ पौधे तो इस रेनी सीजन में पूरे तरीके से मर जाते हैं और कुछ पौधे तो इस मौसम में बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रोथ करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे आप अपने गार्डन में रेनी सीजन में कौन-कौन से ज़रूरी काम करें जिससे कि आपका गार्डन हमेशा हरा भरा दिखे। तो सबसे पहले जो आपको काम करना है अपने गार्डन में, वो काम करना है आपके हिबिस्कस के पौधे पर। अगर आपके गार्डन में हिबिस्कस के पौधे हैं तो आप हिबिस्कस के पौधे से ज़्यादा फ्लोवरिंग के लिए, पौधे की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए इस टाइम सॉफ्ट या फिर हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं। सॉफ्ट या हार्ड प्रूनिंग करने से आपका हिबिस्कस के पौधे पर ज़्यादा ब्रांचेस निकलेंगी और आने वाले समय में आपका हिबिस्कस का पौधा पत्तियों से और फूलों से लद जाएगा। तो जैसे कि आप हमारा ये हिबिस्कस का पौधा देख रहे हैं, इस पौधे पर काफ़ी सारी टहनियाँ हैं लेकिन पत्तियाँ बहुत ही कम हैं, ना ही इस पर फूल हैं। तो इस तरीके से हम इसकी थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट प्रूनिंग कर रहे हैं जिससे कि इस पर और भी ज़्यादा साइड ब्रांचेस निकलें और आने वाले समय में इस पर ज़्यादा पत्तियाँ और ज़्यादा फूल लगें। इस तरीके से आप हिबिस्कस के पौधे के रेनी सीजन के अलावा लास्ट फरवरी से लेकर के लास्ट अप्रैल तक भी हिबिस्कस के पौधे की सॉफ्ट या फिर हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं। हिबिस्कस के पौधे की हार्ड प्रूनिंग करें या फिर सॉफ्ट प्रूनिंग करें रेनी सीजन में या फिर लास्ट फरवरी से लेकर के लास्ट अप्रैल तक, तो हार्ड प्रूनिंग या सॉफ्ट प्रूनिंग करने के बाद ऐसा फर्टिलाइजर ज़रूर इस्तेमाल करें जिसमें ज़्यादा नाइट्रोजन हो, जैसे वर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद या फिर मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइजर। हार्ड प्रूनिंग करने के बाद पौधे को फीड देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है जिससे कि पौधा नई नई ग्रोथ स्टार्ट कर सके। हमने अपने इस हिबिस्कस के पौधे की हार्ड प्रूनिंग कर दी है। हार्ड प्रूनिंग करने के बाद इस हिबिस्कस के पौधे में हम गुड़ाई करने के बाद वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद ऐड कर देंगे। रेनी सीजन जो होता है ये गुलाब के पौधे के लिए बहुत ही खतरनाक मौसम होता है। गुलाब के पौधे में रेनी सीजन में कई तरह के फंगस की प्रॉब्लम होती है, पत्तियों पर, टहनियों पर या फिर रूट्स में। डाईबैक या फिर दूसरे रूट्स में फंगस या फिर पत्तियों में फंगस जो होता है यह होता है ज़्यादा ओवर वाटरिंग की वजह से या फिर ज़्यादा मॉइस्चर की वजह से। तो रेनी सीजन में क्या होता है कि कभी-कभी पौधे की पत्तियां काली पीली हो जाती हैं, इसके अलावा पत्तियों पर धब्बे पड़ जाते हैं या फिर इस तरीके से जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं इस तरीके से पूरी ब्रांचेस ही सूख जाती है बीच में से डाईबैक की वजह से। तो इस तरीके से आपके पौधे पर डाईबैक की प्रॉब्लम हो या फिर पौधे की पत्तियों पर फंगस की प्रॉब्लम हो तो सबसे पहले जो भी आपके पौधे की पत्तियाँ इन्फेक्टेड हैं उन पत्तियों को ज़रूर कट करें। इसके अलावा जो भी जिस तरीके से आप यहाँ पर हमारे इस गुलाब के पौधे में ये सूखी हुई टहनी देख रहे हैं, इस तरीके की टहनी को आप जड़ से हटा दें, जहाँ से ये गलना शुरू हो चुकी है वहाँ से कुछ नीचे से कट करें और कट करने के बाद वहाँ पर फंगिसाइड का इस्तेमाल ज़रूर करें, फंगिसाइड का पेस्ट ज़रूर लगा दें। इसके अलावा जो भी इस तरीके की पुरानी पत्तियाँ या फिर जो भी अनवांटेड पौधे या फिर सूखी पत्तियाँ होती हैं, इस तरीके की सूखी पत्ती या अनवांटेड पौधों को ज़रूर निकाल दें, जिससे कि पौधे की मिट्टी में पोषण की कमी ना हो या फिर इस तरीके की जो भी इन्फेक्टेड पत्तियां हैं वो पौधे की जड़ों में फंगस की प्रॉब्लम ना होने दें। इसके अलावा जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर जो नई ग्रोथ देख रहे हैं, इस तरीके के ये सकर की प्रॉब्लम भी रेनी सीजन में बहुत ज़्यादा होती है। इस तरीके का सकर आपके ग्राफ्टेड एरिया के नीचे से निकलना शुरू हो जाता है और उसके बाद ये बहुत ही तेज़ी से बढ़ता है। इस तरीके से ग्राफ्टेड एरिया के नीचे से जो भी ब्रांचेस निकलती है, जो भी नई ग्रोथ स्टार्ट होती है, इसको आप ज़रूर कट कर दें। इस तरीके की जो भी ग्राफ्टेड एरिया से नीचे की ग्रोथ होगी, उसको अगर आप कट नहीं करेंगे तो ये सारी जो ज़रूरी पोषण है वो खींच लेगा और ऊपर का जो आपका ग्राफ्टेड एरिया है उसको सुखा देगा। तो इस तरीके के नई ग्रोथ को आप ज़रूर कट कर दें। बारिश के सीज़न में जब कई कई दिन बारिश पड़ती है, जब बारिश पड़ने के बाद बारिश रुक जाती है, जब हल्की धूप नज़र आती है तो आप गुलाब के पौधे की मिट्टी की इस तरीके से गुड़ाई करने के बाद हल्की धूप एक दो घंटे की ज़रूर दिखाएँ, जिससे कि आपके गुलाब के पौधे की पत्तियों में मॉइस्चर या फिर पौधे की मिट्टी में जो मॉइस्चर एक्स्ट्रा होता है वो निकल जाए। इस तरीके से गुड़ाई करने के बाद एक दो घंटे की धूप दिखाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसके अलावा गुड़ाई करने के बाद पौधे की मिट्टी में फंगिसाइड का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा पौधे की पत्तियों पर भी फंगिसाइड का हर 10 से 15 दिन के अंतराल पर इस्तेमाल करना चाहिए। इस तरीके से गुलाब के पौधे को आप बरसात के मौसम में फंगस की प्रॉब्लम यानी कि पूरे तरीके से गुलाब के पौधे को मरने से बचा सकते हैं। इसके अलावा जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, मैंने जो आपको बताया था, जो भी आपके गुलाब के पौधे पर इस तरीके से डाईबैक की प्रॉब्लम होती है तो जहाँ से डाईबैक लगा होता है उससे कुछ नीचे से जहाँ से हेल्थी ब्रांचेस होती हैं वहाँ से आप इस तरीके से कट कर दीजिए और कट करने के बाद जहाँ से आपने कट किया है वहाँ पर फंगिसाइड ज़रूर लगा दें। बरसात के मौसम में गुलाब के पौधे को ओवरवाटरिंग से बचाने के लिए यहाँ पर आप एक काम और कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, हमने यहाँ पर गुलाब के पौधे की मिट्टी में रिवर सैंड भर दिया है, जिससे कि पानी ना रुके। तो इस तरीके से आप रिवर सैंड ज़रूर भर दें, इससे आपके गुलाब के पौधे में ओवर वाटरिंग की समस्या नहीं होगी। लेकिन सिर्फ रिवर सैंड ही भरना है। कभी ऐसा होता है कि लो, आप लोग क्या करते हैं, मिट्टी भर देते हैं। तो मिट्टी भरने से क्या होगा कि जो भी आपके गुलाब के पौधे की जो ऊपर की एरिया होता है, जहाँ से ये ब्रांचेस निकल रही हैं, तो इस तरीके से यहाँ से रूट्स निकलना शुरू हो जाती हैं, तब आपका गुलाब का पौधा ख़राब हो सकता है। लेकिन अगर आप रिवर सैंड भरेंगे तो रिवर सैंड में जड़ें निकलने के चांस बहुत ही कम होते हैं। तो इस तरीके से गुलाब के पौधे को ओवर वाटरिंग से भी आप बचा सकते हैं। बारिश के सीज़न में बारिश के पानी से पौधों को बचाने के लिए यहाँ पर आप इस तरीके का ये काम भी कर सकते हैं। मतलब गमले को आप इस तरीके से लेटा दें। तो इस तरीके से गमले को पौधे सहित लेटाने से क्या होगा कि आपके पौधे की मिट्टी में पानी लॉक नहीं रहेगा और आपका पौधा ओवर वाटरिंग की वजह से ख़राब नहीं होगा। इसके अलावा बहुत सारे पौधे ऐसे होते हैं जिनको पानी बहुत ही कम चाहिए होता है, जैसे कि हमारा ये पॉर्चुलाका का पौधा आप देख रहे हैं। इस तरीके का ये पॉर्चुलाका का पौधा या फिर दूसरे कोई भी सक्यूलेंट पौधे, इनको पानी बहुत ही कम चाहिए होता है, क्योंकि इनकी इस टाइम में खुद ही मॉइस्चर काफ़ी सारा होता है और ये ऐसी जगह पर ज़्यादा अच्छी ग्रोथ करते हैं जहाँ पर ज़्यादा धूप पड़ती हो। तो इस तरीके के पौधों को बचाने के लिए आप इनको पॉलीथीन से ढक करके रखें, जिससे कि आप इनसे काफ़ी समय तक फूल ले सकें।
बारिश का जो मौसम होता है, ये बहुत सारे पौधों को रिपोर्टिंग करने का भी सही मौसम होता है। इस मौसम में बहुत सारे पौधों को आप रिपोर्ट कर सकते हैं, जिनका गमला छोटा हो गया है, जड़ें काफ़ी ज़्यादा हो गई हैं या फिर रूट बाउंडिंग हो गई है। तो इस मौसम में आप अपने पौधों को दूसरे गमले में रिपोर्ट कर सकते हैं या फिर उसी गमले में पौधे की जड़ें काटने के बाद फिर से लगा सकते हैं। इस तरीके से आप अगर आप रेनी सीजन में रिपोर्टिंग करते हैं तो आपके पौधे को किसी भी तरह का कोई झटका नहीं लगेगा और आपका पौधा रेनी सीजन में अच्छी तरीके से ग्रोथ करता रहेगा। हमारा जो ये मोगरा का पौधा देख रहे हैं, इस तरीके से अगर आपका मोगरा का पौधा है और आपका मोगरा के पौधे की रूट बाउंडिंग हो रही है या फिर आपके मोगरा के पौधे पर फूल नहीं आ रहे हैं तो आप मोगरा के पौधे की हार्ड प्रूनिंग रेनी सीजन में करने के बाद रूट्स की हार्ड प्रूनिंग भी कर सकते हैं और हार्ड प्रूनिंग करने के बाद किसी दूसरे गमले में या फिर फिर से उसी गमले में फर्टिलाइज़र मिलाने के बाद लगा सकते हैं। तो इस तरीके से आपका जो भी मोगरा का पौधा है ये फिर से अच्छी तरीके से ग्रोथ करना शुरू हो जाएगा और इसके अलावा ज़्यादा फूल आने के भी चांस बढ़ जाते हैं। इस बरसात के मौसम में आप अपने गार्डन में बहुत सारे पौधों की कटिंग भी लगा सकते हैं, जैसे मोगरा, जास्मीन, गुड़हल गुलाब या इसके अलावा बहुत सारे पौधों की कटिंग को लगा सकते हैं। कटिंग रेनी सीजन में बहुत ही आसानी से चल जाती है और कुछ ही दिनों के बाद पौधा बन जाता है। कड़ी पत्ते के पौधे को घना बनाने के लिए बरसात के मौसम में आप कड़ी पत्ते के पौधे की हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं। हार्ड प्रूनिंग करने के कुछ ही दिनों के बाद आपके कड़ी पत्ते के पौधे पर बहुत सारी ब्रांचेस निकलने के बाद आपका कड़ी पत्ते का पौधा इस तरीके से काफ़ी घना, ग्रीन और हेल्थी हो जाएगा। बरसात का सीजन तुलसी के पौधे के लिए बहुत ही अच्छा मौसम माना जाता है। बरसात का जो पानी होता है वो तुलसी के पौधे के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तुलसी के पौधे की मिट्टी में अगर आप बरसात का पानी इस्तेमाल करते हैं तो आपका तुलसी का पौधा बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ करता है। अगर आप तुलसी के पौधे को पूरे साल हरा भरा देखना चाहते हैं तो रेनी सीजन में बरसात का पानी इकट्ठा करके रख लीजिए और किसी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख लीजिए। और जब भी ज़रूरत हो तो पानी के साथ आप बरसात का पानी मिला करके अगर आप तुलसी के पौधे को देते हैं तो आपका तुलसी का पौधा बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रोथ करता है। इसके अलावा रेनी सीजन में आप चाहें तो तुलसी के पौधे को घना करने के लिए तुलसी के पौधे की सॉफ्ट प्रूनिंग भी कर सकते हैं। इससे आपका तुलसी का पौधा बरसात के सीजन में काफ़ी घना हो जाएगा। तो दोस्तों, रेनी सीजन में इस तरीके से अपने गार्डन में छोटे छोटे काम करके बहुत सारे बड़े बड़े पौधों को आप बचा सकते हैं। तो आज की हमारी इस वीडियो की ये जानकारी आपको कैसे लगी, इसके बारे में आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों या फिर रिश्तेदारों के साथ शेयर ज़रूर करें।